15 से लेकर 59 तक की जो एज है उसे कई बार वर्किंग एज कहा जाता है, क्योंकि आप देखो 15 से छोटे जो हैं वो तो बच्चे हैं, वो क्या ही काम करेंगे, और 59 से अबाउ जिनकी एज है वो बूढ़े हो चुके हैं, वो उनके अंदर वो एनर्जी अब रही नहीं काम करने की। तो 15 से 59 इसमें लोग कोई भी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज कर सकते हैं। अब इंडिया के केस में आप देखो, इस एज ग्रुप में जो भी विमेन आती हैं, उन विमेन की अगर हम बात करें तो देखा गया इंडिया में जितना भी इंटरनल माइग्रेशन होता है उस माइग्रेशन में ऐसी विमेन बहुत ज्यादा नंबर्स में देखी गई। अब आप देखो, जब मैं कह रहा हूं माइग्रेशन तो वो होता क्यों है? बहुत सारे रीजन हैं। उसमें से मेजर रीजन वैसे तो कहीं पे आपको कहीं एम्प्लॉयमेंट जॉब चाहिए, उसके लिए आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हो, आपको एजुकेशन चाहिए या फिर आपको एक अच्छी लाइफ चाहिए। विमेन के केस में मेजर रीजन होता है मैरिज, उसकी वजह से भी उन्हें एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करना पड़ता है। अब ये जो माइग्रेशन इंडिया में हो या दुनिया कहीं में, वो माइग्रेशन दो टाइप का होता है। एक कहलाएगा इंटरनल माइग्रेशन, आपके कंट्री के अंदर ही अगर माइग्रेशन हो रहा है, कोई बिहार से कर्नाटका जा रहा है तो वो इंटरनल माइग्रेशन है, या फिर बिहार के बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरी जगह जा रहा है वो भी इसी के अंदर आ गया। दूसरा होता है एक्सटर्नल माइग्रेशन, यानी आप इंडिया से किसी और कंट्री में जाते हो या फिर किसी और कंट्री से इंडिया में आते हो, वो सारे इसमें आ जाएंगे। अब अगर इंडिया की केस में हम इंटरनल माइग्रेशन देखते हैं तो वो इस तरीके से अलग-अलग स्टेट्स में बटा हुआ है। जिन स्टेट से लोग निकलना चाहते हैं उसमें टॉप में आएंगे उत्तर प्रदेश, बिहार, फिर राजस्थान, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, ओडिशा, झारखंड, असम। और वही जिस स्टेट में लोग जाना चाहते हैं, द डेस्टिनेशन, वो है महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात, कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, केरला, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, पंजाब। ऑब्वियस सी बात है ये स्टेट्स रिलेटिवली ज्यादा इंडस्ट्रियलाइज्ड हैं, इनकी सिचुएशन बेहतर है as compare to these states. और अब आप देखो, ऐसे जो भी माइग्रेंट्स दूसरी जगहों पर जाते हैं उनके राइट्स प्रोटेक्ट वहां होते हैं कि नहीं, ये भी एक सवाल होता है। अब इनके राइट्स को लेकर कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है ये हमें पता हो। आर्टिकल 19 क्लॉज 1 अगर आप देखते हो उसमें कुछ पर्टिकुलर राइट्स दिए गए हैं जो माइग्रेंट्स को भी लागू होते हैं, जिसमें आप देखो आर्टिकल 19 में जो क्लॉज सी और क्लॉज डी, क्लॉज डी आप स्पेसिफिकली देखो, every citizen in India has right to move freely throughout the territory of India, यानी आप इंडिया में कहीं पर भी जा सकते हो। Then you can reside as well as settle in any part of the territory of India. तो आप रेसिडेंस आपका हो सकता है, घर ले लो, आप परमानेंटली वहां रहना चाहो, आप सेटल हो सकते हो। तो ये राइट्स हैं।
दूसरा आर्टिकल 23 एंड 24 ये स्पेसिफिकली बात करता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन का, अगर किसी का भी एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। अब माइग्रेंट्स क्योंकि अपने घर से कहीं और गए हैं, वहां पर उनके एक्सप्लॉयटेशन होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, तो इसलिए ये भी आर्टिकल प्रोटेक्ट करता है। तीसरा है आपका seventh schedule of the constitution. Seventh schedule कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट, इन दोनों की पावर्स डिवाइड की जाएगी, जो भी लॉज बनाने की पावर है। तो आप देखो उन्होंने यूनियन लिस्ट बना रखी है, स्टेट लिस्ट बना रखी है। यूनियन लिस्ट में स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है इंटर स्टेट माइग्रेशन, दो स्टेट्स के बीच में अगर माइग्रेशन हो रहा है तो वो यूनियन गवर्नमेंट डील करेगी, और जो भी स्टेट के अंदर होगा उसे स्टेट गवर्नमेंट डील करेगी, ऐसा ये शेड्यूल कहता है। अब ये हो गए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस। इसके अलावा इंडिया ने जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, जिसे यूनाइटेड नेशंस की सबसे पुरानी बॉडी मानी जाती है, उस ऑर्गेनाइजेशन का जो कन्वेंशन नंबर 143 है और कन्वेंशन नंबर 151 है, वो इंडिया ने साइन किया है और साथ-साथ रेटिफाई भी किया है। देखो रेटिफिकेशन अलग होता है, आपने इंटरनेशनली एक कन्वेंशन साइन कर दिया, लेकिन सिर्फ साइन करने से बात नहीं होगी, आपको उसके रिलेटेड आपके पार्लियामेंट में आकर एक लॉ या फिर एक रेजोल्यूशन पास करना होता है। तो जब पार्लियामेंट अप्रूव करती है तो उसे हम मानते हैं कि रेटिफिकेशन हो चुका है। तो ये जो कन्वेंशंस है ये स्पेसिफिकली कहते हैं कि जो भी माइग्रेंट्स इंडिया में आते हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करना इंडियन गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, उनका कोई अब्यूज होना नहीं चाहिए और उन्हें भी आपके बाकी सिटीजन्स की तरह ही सेम लेवल का ट्रीटमेंट मिलना चाहिए हर चीज में, फिर आप एजुकेशन हो, हेल्थ हो, कुछ भी हो। ये सारी बातें हुई। अब देखो अगर इस तरीके का माइग्रेशन, स्पेसिफिकली मैं इंटरनल माइग्रेशन की बात कर रहा हूं, अगर ऐसा माइग्रेशन इंडिया में होता है तो बहुत सारे बेनिफिट्स भी होते हैं हमें। जैसे आप देखो अगर किसी स्टेट में डिमांड बहुत ज्यादा है किसी लेबर की, मान लो महाराष्ट्र में बहुत सारी इंडस्ट्री है, कुछ लेबर्स उन्हें चाहिए और उतने लेबर्स महाराष्ट्र में अवेलेबल है नहीं, तो वो अगर यूपी या बिहार से आते हैं तो ये उस स्टेट के लिए भी अच्छा है, इंडिया की पूरी इकोनॉमी के लिए भी अच्छा है। कई बार आप देखो किसी स्टेट में जिस स्किल सेट के लोग उन्हें चाहिए उस स्किल सेट वाले लोग वहां अवेलेबल ना हो, तो क्या करोगे आप? आप दूसरे स्टेट से लेके आओगे, तो ये हेल्प करेगा इकोनॉमी को। दूसरा बात आती है डेमोग्राफिक डिविडेंड की। देखो जो आपके यहां पॉपुलेशन है उसमें 15 से 59 मैंने कहा ये वर्किंग एज की पॉपुलेशन है, लेकिन जो 15 से छोटे हैं और जो 59 से बड़े हैं, ये जो लोग होंगे ये इनके ऊपर डिपेंड करेंगे अपनी जिंदगी जीने के लिए। अगर ऐसी कोई जगह है जहां पर डिपेंडेंट पॉपुलेशन कम है और ऐसी पॉपुलेशन वर्क करने वाली पॉपुलेशन ज्यादा है, तो ऐसी सिचुएशन को हम कहेंगे डेमोग्राफिक डिविडेंड, क्योंकि यहां पर प्रोडक्शन ज्यादा होगा, यहां डिपेंडेंसी बहुत कम है, खर्चा कम है, तो ये अच्छी बात होती है। और अगर आप देखो इंडिया के केस में जो हमारे नदर्न स्टेट्स हैं जैसे यूपी, बिहार वगैरह, यहां पर पॉपुलेशन यंग है, यहां पर पॉपुलेशन जो वर्किंग एज की पॉपुलेशन है उनकी नंबर ज्यादा है। और वही आप अगर जो नीचे के स्टेट्स हैं जैसे केरला वगैरह है या फिर तमिलनाडु है, इनकी पॉपुलेशन रिलेटिवली थोड़ी सी बढ़ते जा रही है उनकी एज, तो वहां पर डिपेंडेंसी बढ़ने की चांसेस हैं। तो ऐसे केस में अगर हम पूरे इंडिया की पॉपुलेशन को एक दूसरे में यूज करेंगे तो हमारे ही कंट्री की डेमोग्राफी और उसका डेमोग्राफिक डिविडेंड को हम अर्न कर सकते हैं। फिर बात आ जाती है सर्कुलर माइग्रेशन की। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं सिर्फ पैसा कमाने के लिए या फिर जॉब के लिए, वो परमानेंटली वहां नहीं रहना चाहते, वो वापस आते हैं। तो जॉब के लिए जाएंगे, सीजनली काम करेंगे, फिर वापस आ जाएंगे। तो ये आप अगर देखो इंडिया का टोटल जीडीपी का टेन परसेंट इसी सर्कुलर माइग्रेशन से मिलता है, तो बहुत अच्छी बात है इंडिया के लिए। फिर आप देखो लोगों के पास अगर इस तरीके से जॉब्स वगैरह मिलेगी, उनकी इनकम बढ़ेगी, तो उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी तो बढ़ेगा, अलग-अलग अच्छी सर्विसेज उन्हें मिलती जाएगी, लाइफ बेटर होगी। अब इतना ही नहीं है, सिर्फ बात पैसे की नहीं, बात सोशल रेमिटेंस की भी है। रेमिटेंस का मतलब होता है जैसे हम सोचते हैं कि किसी ने हमें पैसे बाहर से घर पे वापस भेजे, लेकिन सोशल रेमिटेंस का मतलब होगा सिर्फ पैसे नहीं, यहां पर सोसाइटी के जो एट्रीब्यूट्स हैं, वहां की वैल्यूज, कल्चर। आप अगर जाते हो बेंगलुरु में रहते हो तो बेंगलुरु का कल्चर और जो बिहार में किसी लोकेशन का कल्चर है उसमें डिफरेंस है। तो आप इस नए लोकेशन से नए आइडियाज सीखते हो, लाइफ जीने का नया तरीका सीखते हो, और फिर इसी तरीके से आपका अपना कल्चर भी इससे एनरिच हो सकता है। ये भी अच्छी बात है, नया नॉलेज मिलना अच्छी बात है। फिर हमने एसडीजी गोल्स की कई बार बात की है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, जो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 2015 में कहा था कि टोटल 17 गोल्स होंगे जो पूरी दुनिया को फोकस करने हैं। उनमें से अगर गोल नंबर 8 आप देखते हो, it talks about decent work and economic growth, यानी जो भी माइग्रेंट्स है उन्हें सही से काम करने के लिए चीजें मिलनी चाहिए। तो ये हम यहां पर कह सकते हैं कि हो रहा है। लेकिन देखो इसके साथ साथ इतने बेनिफिट्स के साथ साथ कई सारे चैलेंजेस और कंसर्न्स भी हैं। जैसे पहला कंसर्न आप देखो जिसको हम कहते हैं जीनोफोबिया। देखो क्या होता है, कई बार लोगों को किसी दूसरे कल्चर से थोड़ी सी घृणा या फिर थोड़ा सा वो उससे डरने लगते हैं कि ये कल्चर हमारे ऊपर हावी हो रहा है। उन्हें उससे डर भी लग सकता है, हेट्रेड भी हो सकता है। इसी चीज को हम कहते हैं जीनोफोबिया। आप महाराष्ट्र में जाओ, वहां पर एक बात होती है बार बार सन ऑफ सॉइल की।
सन ऑफ सॉइल या फिर भूमिपुत्र, इसका मतलब होता है कि जो लोग यहाँ के अपने डोमिसाइल है, यहाँ के नेटिव है, उनका पहला हक बनता है इस जमीन पर, यहाँ के सारे रिसोर्सेस के ऊपर, और जो माइग्रेंट्स है बाहर से आए हैं वो सेकेंडरी लोग हैं। तो ये जीनोफोबिया का कंसर्न बना रहता है। इससे बहुत सारे इश्यूज निकल के आ सकते हैं कि बहुत सारे प्रोटेस्ट हो सकती है, कई बार वायलेंस भी हो सकता है और बहुत लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ढकेल दिया जा सकता है। दूसरा, अफोर्डेबल हाउसिंग का इशू है। देखो, माइग्रेंट्स अगर जाकर वहां रहना चाहते हैं, पर अगर उस लोकेशन में जो घर हैं उनके प्राइसेस बहुत ज्यादा हैं, वो कैसे रहेंगे? तो उस केस में उन्हें फिर स्लम्स वगैरह में रहना पड़ेगा, फिर आपके स्लम्स बढ़ते जाएंगे, नॉट अ गुड थिंग। तीसरा, आप देखते हो ये जो माइग्रेंट्स है वो लोग वोट वगैरह तो अपने स्टेट में करते हैं, लेकिन वो रह रहे हैं दूसरे स्टेट में। अब वहां तो वो किसी को वोट भी नहीं करते, तो कोई पॉलिटिशियन उनकी बातें आगे रखता नहीं है, उनका कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं, उन्हें कोई प्रॉब्लम्स हुई तो उन्हें देखने वाला भी कोई नहीं। कोविड नाइनटीन जब पैंडेमिक आया था तब माइग्रेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम हुआ, कोई देखने वाला था ही नहीं। चौथा इशू है सोशल सिक्योरिटी का। देखो, सोशल सिक्योरिटी का मतलब होता है कि अगर मान लो आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो गई, आप रिटायर हो गए या फिर आपका एक्सीडेंट हो गया, आप डिसेबल्ड बन गए, आपकी जॉब चली गई, ऐसे केस में आपको किसी ना किसी तरीके का फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए और वैसे सपोर्ट को हम सोशल सिक्योरिटी कहते हैं। लोगों के पास पेंशन वगैरह होती है या फिर इंश्योरेंस होता है। पर ऐसे माइग्रेंट के पास अगर ऐसा सोशल सिक्योरिटी नहीं होगा तो उनकी लाइफ खराब हो सकती है और उनका एक्सप्लॉयटेशन भी बहुत ज्यादा बढ़ सकता है जहां पर वो हैं। फिर आप देखो, कई बार कल्चरल बैरियर्स भी आते हैं। आप जिस लोकेशन पे गए हो वहां की लैंग्वेज शायद आपको नहीं आती। जो चेन्नई गया है यूपी से उसे तो तमिल नहीं आती है, तो वो बैरियर है। उस कल्चर के साथ मैचअप करना बहुत डिफिकल्ट हो सकता है। स्पेशली जो लोग थोड़े से अंडर डेवलप्ड रीजन से निकले हैं उनके लिए तो ये चीज और ज्यादा हार्ड हो सकती है नए कल्चर को अपनाना। फिर बात आती है पॉलिसी की। आप देखो, इंडिया में आज के टाइम पर कोई कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसी बनी ही नहीं है माइग्रेंट्स को लेकर। 2021 में नीति आयोग ने एक लेके आए थे draft national migrant labour policy का, लेकिन उसके आगे चीजें बढ़ी नहीं और बहुत कुछ करने की जरूरत है यहां पर। फिर इतना ही नहीं होता, आप देखो माइग्रेशन मोस्टली जब आप देखते हो क्या होता है कि जो मेल पॉपुलेशन है वो जॉब के लिए दूसरे स्टेट में जाती है। इससे होगा क्या, जो फीमेल्स है वो वहीं पे रहेगी। अगर हम देखें रूरल एरिया में तो एग्रीकल्चर में पहले मेल हुआ करते थे, एकदम से मेल चले गए कहीं और, तो वहां पर फीमेल्स ज्यादा हो जाएगी, फीमेल पार्टिसिपेशन एग्रीकल्चर में बढ़ जाएगा। इसी को हम कई बार फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर भी कहते हैं। फिर यह भी होता है कि जब आपकी यंग पॉपुलेशन बाहर जाती है तो आपके यहाँ जो डिपेंडेंट पॉपुलेशन है, या तो छोटे बच्चे या फिर जो बूढ़े लोग हैं, ये पॉपुलेशन जब बढ़ जाएगी उस रीजन में तो वहां पर वहां की जो डेमोग्राफी है वो थोड़ी सी डीस्टेबलाइज हो जाएगी।
तो ये सारे प्रॉब्लम्स को गवर्नमेंट को डील करना होगा और अपनी ये जो माइग्रेंट पॉपुलेशन है उनके लिए एक अच्छी पॉलिसी लेकर आनी पड़ेगी। This is all about migrants, especially women migrants. Thank you so much for watching this video.